हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे one rank one pension को लेकर और MSP को लेकर बड़ी खबर आ रही है, जहां पे एक तरफ जो है MSP का सरकार के साथ भी बातचीत चल रही है, जहां पे एक समान MSP देने की बात की जा रही है। जो मिलिट्री सर्विस पे होता है वो सभी को एक समान मिलना चाहिए। इसी को लेके दोस्तों अभी एक आ, मीटिंग भी हुई थी, जहां पे एक बार फिर से MSP को सबको एक बराबर देने की बात की गई थी, जहां पे अभी JCOS को जो है पाँच हज़ार दो सौ मिलता है और ऑफिसर्स को पंद्रह हज़ार के आसपास मिलता है, और जबकि MSP जो है <clears throat> JCOS और जवान ज़्यादा रिस्की एरिया में काम करते हैं, या ज़्यादा या कम उससे भी मतलब नहीं है, एटलीस्ट MSP जो है इक्वल होना चाहिए, चाहे वो JCOS हों, चाहे ओ आरज़ हों, चाहे ऑफिसर्स हों। तो दोस्तों एक बार फिर से मीटिंग हुई है और उसको MSP को एक बराबर करने के लिए कहा गया है। इसके अलावा दोस्तों हाई कोर्ट ने जो है एक बहुत बड़ा फैसला लिया है, ऐतिहासिक फैसला लिया है, जहाँ पे जो रैंक वाइज जो है जो डिस्टिंक्शन होता था, जहाँ पे रैंक के हिसाब से जो मेडिकल फैसिलिटीज़ है वो दी जाती थी, उसको हटा दिया गया है। और हाई कोर्ट के हिसाब से जो हेल्थ फैसिलिटी है वो सबका अधिकार है। और ये ECHS polyclinics में जो है ऑफिसर्स और जो जवानों के बीच में जो अलग-अलग जो फैसिलिटीज़ मिल रही थी उसको लेके था, जहाँ पे फॉर्मर सर्विसमैन वो कोर्ट में गए इसको लेके और उन्होंने कोर्ट में ये केस रजिस्टर करवाया, जहाँ पे उन्होंने कहा कि एटलीस्ट जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है उसमें ऑफिसर्स और JCOS में जो है कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए, कोई भी डिफ्रेंशिएशन नहीं होना चाहिए। और इसी को लेके दोस्तों हाई कोर्ट ने अपना, आप देख सकते हैं कि एक बड़ा फैसला दिया है और उन्होंने कहा कि हेल्थ की जो फैसिलिटी है वो सबका अधिकार है और इसके बेस पे, रैंक के बेस पे किसी को हम हेल्थ की जो फैसिलिटी है उसको लिए नहीं रोक सकते। अच्छी जो है हेल्थ फैसिलिटी सबका अधिकार है, तो उसको देखकर दोस्तों इस हाई कोर्ट का एक बड़ा ऑर्डर है और ये JCOS O Rs के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी खबर है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट आ, सभी आ, पूर्व सैनिकों के लिए, JCO जवानों के लिए ECHS को लेकर। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.